वेलकम टू इग्जामिनेशन ट्वंटी सेवन आज की क्लास में हम प्राब्लम्स आफ ट्रेंज के पार्ट सेकेंड को कवर अप करेंगे बहुत ही सांधार तरीके से क्वेस्चन्स को हल करेंगे तो वीडियो में सुरू से लेके एंड तक बने रहे चैनल पर नए है तो चैनल को सस्काइब कर दे तो चलिए क्वेस्चन्स पर चलते है क्वेस्चन नमबर 19 से हल करेंगे क्योंकि इससे पहले के सभी क्वेस्चन को हम पार्ट फर्ष्ट में कर चुके हैं अगर नहीं देखा तो डिस्करिप्शन में लिंक है वहाँ से देख ले तो चली क्वेस्चन है देखिए 120 मीटर और 90 मीटर लंबी तो रेल गाड़ियां करम सा 80 किलो मीटर पति घंटा तो 55 किलो मीटर पति घंटा की चाल से एक दूसरे के और समानतर पट्रियों पर दोड रही है यदि उनके बीच की दूरी 90 मीटर हो तो वे कितने समय बाद एक दूसरे को पार कर जाएंगी क्वेस्चन को समझिए एक रेल गाड़ी की लंबाई 120 मीटर है और दूसरी रेल गाड़ी की लंबाई 90 मीटर है 90 मीटर है तो वे एक दूसरे को कितने समय में पार करेगी ये गयाद करना है तो हल करते हैं देखिए डायग्राम से समझेंगे पहले देखिए पहली रेल गाड़ी होगए इसकी जो लंबाई 120 मीटर लंबी है और जो दूसरी रेल गाड़ी है वो इसके लंबाई है 90 मीटर और इन दोनों के बीच की दो डिस्टेंस है वो 90 मीटर इनके बीच की दूरी किती है 90 मीटर तो देखिए जब कोई ट्रेन एक ही दिसा में जाती है जब कोई ट्रेन एक दूसरे को पार करती है तो वो अपनी दूरियों को जोड लेती है 120 और ये 90 और इनके बीच का गेप किते का है 90 ये टोटल जोड लेंगे तो क्या 120, 90, धन 90 तीनों को जोड लेंगे तो ये हो जाता है 300 ये टोटल हो जाएगा 300 डिस्टेंस हमारे निकल के आगए 300 अब देखिए सेकेंड बात ये है कि इनकी स्पीड पहली जो रेल गाड़ी है 80 किलोमीटर पती घंटा की चाल से चल रही है और दूसरी जो रेल गाड़ी हो 55 किलोमीटर पती घंटा की चाल से चल रही है और तो देखिए जब कोई रेल गाड़ी विपरी दिसा में चल रही है इन दोनों एक दूसरे की एक इस साइड जा रही है और एक इस साइड तो विपरी दिसा के सापेक चाले जुडती है और एक ही दिसा के सापेक चाले घटती है तो जुड जाएंगी यह चाले भी जुड जाएंगी 80 और 65 135 हो जाएगा तो देखी ये जुड़ जाएंगी तो ट्योटल किता हो गया 135 135 ये हमारी क्या निकल के आ गई Speed निकल के आ गई हमारे पास Speed है, Distance है हम Time निकाल सकते हैं बिलकुल निकाल सकते हैं तो निकाल लेंगे तो देखी दोस्तो Time बराबर होता है Distance upon Speed Distance हमारे पास 300 है Speed किती है 135 किलोमीटर प्रति घंटा देखी जो है हमें Distance जो है मीटर में दिये और Speed जो है किलोमीटर प्रति घंटा में दिखी तो इकाई समान करने के लिए हम क्या करेंगे इसे भी मीटर पर सेकेंड में चेंज करेंगे इसलिए पाज बटे 18 को गुड़ा करना पड़ेगा जब हम पाज बटे 18 को गुड़ा करेंगे तो बटे में 18 आएगा जो ऊपर चल जाएगा अब देखिए काट देते हैं इसे पाच एकम पाच पाच चक के 30 तो ये 60 आ गया फिर देखिए पाज दूनी 10 और 57 पैंटीस पाच एकम पाच और पाज दूनी 10 नव दूनी अटरा नव तिया 27 और ये 3 से 12 किते बार कड़ गया चार बार कड़ गया तो टाइम क्या निकल के आ गया हमारा चार गुडी 2 आठ चार दूनी आठ यानि कि जो ट्रेन है एक दूसरे को किते सेकेंड में पार करेगी देखिए क्वेश्चन को दोस्तो दो वेक्ती क्रमसा दो किलोमेटर पति घंटा तथा चार किलोमेटर पति घंटा की चाल से उसी दिशा में जा रहे है यह उसी दिशा में जा रहे हैं जिस दिशा में ट्रेन जा रही है तो देखिए यह पहले वेक्ती को 9 सेकेंड में पार करती है और दूसरे वेक्ती को 10 सेकेंड में पार करती है तो ट्रेन की लंबाई ग्याद करना है हमें ठोल करते हैं डाइग्राम से समझते हैं देखिए पहले वेक्ति की स्पीड किती है दो किलोमीटर प्रति घंटा और दूसरे वेक्ति की स्पीड है चार किलोमीटर प्रति घंटा और यह उसी दिसा में जा रहे हैं जिस दिसा में ट्रेन जा रहे हैं चुकि हमें ट्रेन की स्पीड है और डि जब ये train पहले व्यक्ति को पार करेगी तो समान दिशा के सापेक चाल चुकि दोनों एक ही दिशा में जा रहे हैं और समान दिशा के सापेक चाल घटती है train के चाल हो गई X हमने X माना है और व्यक्ति की चाल किती है दो 2 km पती घंटा तो X में से दो घटा लेंगे तो समान दिशा के सापेक चाल क्या आ गई इस्पीड किती आ गई X रिंड दो ठीक उसी प्रकार देखिए जब ये train ये दूसरे वेक्ति को पार करेगी दूसरे वेक्ति को पार करेगी तो समान दिशा के साफ एक चाल क्या निकल गए ट्रेन की चाल एक्स और वेक्ति की चाल एक्स रिंड चाल निकल जाएगी तो देखिए हमारे पास speed है speed है और time भी दिया है तो हम distance निकाल सकते हैं हाँ बिल्कुल निकाल सकते हैं तो निकाल लेंगे डिस्टेंस बराबर होता है स्पीड इन्टू टाइम तो स्पीड देखिए स्पीड किती है पहले वेक्ति को जब ट्रेन पार कर रही है तो स्पीड हमार पास एक स्रेंड दो किलो मीटर प्रति घंटा में और हमारे अप्शन जो मीटर में तो मीटर पर सेकेंड में चेंज करना पड़ेगा, इसके लिए पाज बटे 18 का गुड़ा करेंगे, देखिए, और गुड़े में क्या आजाएगा फिर, टाइम किता हैं हमर पास, टाइम ले रही है, जो पहले वेक्ति को पार करी तो 9 सेकेंड का टाइम ले रही है, अब जब ट्रेन दूसरे वेक्ति को पार करेगी, तो देखिए उसकी, इसपीड किती होगी, इसपीड होगी, एक स्रीइट चार, समान दिशा के सापेक चाल निका ले था हमने, एक स्रीइट चार, ये भी किलोमीटर परती घंटाओं है, तो मीटर पर सेकेंड में चेंज करने के जब ट्रेंज दूसरे वेक्ति को भी पार कर रही तो उसकी चाल समान है इसलिए यहां बराबर होगा 5 बटे 18 से 5 बटे 18 कैंसील हो जाएगा ये 9 का गुड़ा 9 X हो जाएगा और 9 दुनी 18 का गुड़ा यहां अंदर हो जाएका एककर रेंड़ा वक्ता साथragen साथ हो जाएगा तो देखिए नव का गुड़ा जब थो नौकागुडा है डोके साथ हो जाएगा तो यह 9 एकस बोके 9 एकस नाज अरे रिन 18 एका रहा its बराबर इसी प्रकार 10 का गुड़ा X रिंट 4 के साथ हो जाएगा तो 10X रिंट 40 तो देखिए यहां 4 रासी एक साइड, X वाली एक साइड और अचर रासी एक साइड कर लेंगे 10X में से 9X जाएगा तो X बचेगा और 40 में से 8 जाएगा तो कित्ता बचेगा चालिस में से, स्वारी यह 8 दूनी 16 है, 9 दूनी 18, 40 में से 18 चल जाएगा तो 22 बचेगा 22 बचेगा तो देखिए X की मान कित्ता आ गया, 22 आ गया तो यह हमारी आगए ट्रेन की चाल क्योंकि हमने X माना था, किसको ट्रेन की स्पीड को X माना था तो 22 आ गया, अब हमें पुछा है ट्रेन की लंबाई कितनी है लंबाई कितनी है, यह पूछ रहा है ट्रेन की डिस्टेंस पूछ रहा है, तो देखिए डिस्टेंस बराबर होता है Speed into time, यहाँ पे X का मान रखेंगे तो हमें ट्रेन की लंबाई पता चल जाएगी यहाँ पे रखी है यहाँ पे रखी है किसी में एक में रखी है, मैं फर्ष्ट वाले में रखता हूँ तो देखिए X का मान रखेंगे 22, रिंड 2, गुडित 5 बटे 18 गुडित 9, तो 9 दुनी 18 और 22 में से दो गए कित्ते बचा 20 यह आ गया, दो एकम दो इधाम 20 दस बर चल जाता है और 10 का गुड़ा पास से हो जाएगा, तो कित्ता आ जाएगा डिश्टेंस हमारी निकल के आ जाएगी 50 मीटर तो ट्रेन की लंबाई किती होगी, 50 मीटर होगी आप्सन नंबर सी इसका अंसर होगा देखिए क्वेस्टें अगला दो वेक्ति क्रम सा 2 किलोमेटर पति घंटा तथा 4 किलोमेटर पति घंटा की चाल से उसी दिसा में जा रहे हैं, जिस दिसा में एक रेलगाड़ी जा रही है तो यहां रेलगाड़ी उन्हें क्रम सा 9 सेकेंड तथा 10 सेकेंड में पार कर जाती है रेलगाड़ी की लंबाई कितनी है तो देखिए दोस्तों क्वेस्टें को समझिए पहले पहले वेक्ति की चाल 2 km प्रति घंटा दूसरे वेक्ति की चाल 4 km प्रति घंटा है एक रेल गाड़ी ये उसी दिसा में जा रहे हैं जिस दिसा में रेल गाड़ी जा रही है तो पहले वेक्ति को जो है 9 सेकेंड में पार करती है रेल गाड़ी और दूसरे वेक्ति को 10 सेकेंड में पार करती है तो रेल गाड़ी की लंबाई क्या है ये ग्यात करना है हमें हल करते हैं देखिए तो पहला वेक्ति ये हो गया इसकी चाल किती है दो किलो मीटर प्रती घंटा और दूसरा वेक्ति इसकी चाल है चार किलो मीटर प्रती घंटा और एक रेल गाड़ी ये रेल गाड़ी माल लिए इसकी चाल हमें नहीं दिये एक्स माल लेते हैं तो देखिए रेल गाड़ी भी उसी दिसा में जा रही है और वेक्ती भी उसी दिसा में जा रहा है तो पहला वेक्ती देखिए रेल गाड़ी की चाल एकस है और पहले वेक्ती की चाल दो है ex ACT tied 3 by alyession 2 औलुदी cũ दूसरे विखति दो आ गए दूस्रे विखति की चाला जाएगी 16 चार 304 तो देखिए पहले विखति को जो ट्रेन और 9 सेकंड़ में पार करती है और दूसरे विखति को दस सेकंड़ में पार रही है हमारे पास अब हमारे पास time भी है और चाल भी है तो distance निकाल सकते हैं distance निकाल लेंगे देखी दोस्तों distance बराबर होता है speed into time speed into time speed देखिए first condition में क्या है पहले वेकती वाली condition जो चाल है समान गति के साफ है एक चाल किती एक स्रिंड दो किलोमिटर पती घंटा में चाल जो है किलोमिटर पती घंटा में और हमारे option मीटर में तो हमें मीटर पर सेकंड में convert करना पड़ेगा इसके लिए पाज बटे अठारा को गुड़ा करेंगे गुडित पाज बटे अठारा और time किता है पहले वक्तिव पार करी नव सेकंड का टाइम ले रही है और दूसरी कंडिशन में आ जाते हैं देखिए सेकंड कंडिशन में क्या बोल रहा है समान दिसा के साप एक चाल कित्ती आ जाएगी उसकी एकस रिंड चार तो एकस रिंड चार यह भी किलोमीटर परती घंटा में मीटर पर सेकंड में चेंज करेंगे पाज बटे अठारा का गुड़ा होगा इसे दस सेकंड में पार कर रही है टाइम के ता ले रही है यह दोनों चाले बराबर होंगी क्यूंकि देखिए ट्रेन जो है पहले बक्ति को पार करने में जिस चाल से पार कर रही है उसी चाल से speed से दुसरे बक्ति को भी पार कर रही है यानि कि दोनों की speed बराबर है इसलिए बराबर हैगा 5 बट्टे 18 से 5 बट्टे 18 केंसिल हो जाएगा 9 का गुड़ा X रिन 2 के साथ होएगा तो देखी क्या होता है यह हो जाएगा 9X रिन 9 दुनी 18 इक्वल टू 10 का गुड़ा X के साथ होएगा 10X और 10 चों के 40 देखिए चार रासी अलग और अचार रासी अलग कर लेते हैं 10 एक्स में से 9 चल जाएगा तो क्या बचेगा एक्स बचेगा उसी प्रकार 40 में से 8 गया 22 बच जाएगा एक्स बराबर क्या गया 22 तो देखिए हमें क्वेश्चन में पूछा रेल गाड़ी की लंबाई कितनी है तो देखिए फर्स्ट वाली कंडिशन और सेकेंड वाली कंडिशन दोनों को देखिए दोनों में एक्स की वेल्यू रखेंगे किसी भी एक में एक्स की वेल्यू रख सकते हैं जिसमें हमें सरलत हो तो देखिए इस्टेंस में पूछा तो डिस्टेंस बराबर हो इस्पीड इन्टु टाइम तो इस्पीड इन्टु टाइम इस तो है एक्स की वेल्यू रख देंगे यहाँ पर तो रख देते हैं एक्स का मान हो गया बाइस रिंड दो और गुड़ा में यह देखिए पाज बटे अठारा गुड़ीत नव हल कर लेंगे से नव कम नव दूनी अठारा और बाइस में से दो गए बाइस में से दो गए कित्ते बचे बचे बीस गुड़ीत पाच बटे दो यह आ गया दो से कित्ते बार कर जाएगा दस बार कर जाएगा दस गुड़ीत पाच कित्ता आ गया पचास मीटर रेल गाड़ी की लंबाई कित्ते होगी पचास मीटर होगी आप्सन नंबर सी आ जाएगा आप्सन नंबर सी देखिए इसका आंसर होगा अगले कुश्चन पर चलिए 240 मिटर लंबी एक रेल गाड़ी अपने समान सामने से विपरी दिशा में 3 किलोमीटर पति घंटा की चाल से रेल वे लाइन के साथ आ रहे वेक्ती को 10 सेकेंड में पार कर जाती रेल गाड़ी की चाल कित्नी है तो देखी दोस्तो रेल गाड़ी की लंबाई किती है 240 मीटर लंबी रेल गाड़ी है इसकी उपरी दिसा में 3 किलो मिटर यानि की 3 किलो मिटर पत्ती घंटा की चाल से चलकर रेल वे लाइन के साथ आ रहे हैं वेकती को 10 सेकेंड में पार कर देती है ट्रेन तो रेल गाड़ी की चाल कितनी है ये पूछा है तो हल करते हैं देखी तो देखी ट्रेन की लंबाई किती है 240 मीटर लंबी ट्रेन है 240 मीटर लंबी ट्रेन 3 किलो मिटर पत्ती घंटा एक वेकती है ये वेकती है समझ लिजे इसकी चाल किती है तीन किलोमीटर प्रति घंटा और ये जो ट्रेन है इस वेक्ति को 10 सेकेंड में पार करती है इस वेक्ति को 10 सेकेंड में पार करती है देखिए यहाँ पर तो वेक्ति की तो चाल दिये लेकिन ट्रेन की चाल नहीं दिये हम इसे X माल लेंगे एक्स किलोमेटर पति घंटा माल लेंगे चाल को ट्रेन की चाल एक्स माल लेंगे तो देखिए यहां पर ट्रेन और वेक्ति एक दूसरे की विपरी दिसा में जा रहे हैं और विपरी दिसा के साप एक चाल क्या होगी जूड़ेगी विपरी दिसा के सापेक चाल जूड़ती है तो चाल क्या हो जाएगी एक से ट्रेन की चाल है और वेक्ति की चाल कित्ती है तीन किलोमीटर तो चाल कित्ती आ जाएगी एक सद्धन तीन आ जाएगी वेक्ति और ट्रेन की समान दिसा के सापेक चाल क्या हो जाएगी X धन 3 हो जाएगी तो देखिए 4 बराबर क्या होता है Speed बराबर होता है distance upon time तो distance हमें किती दिये देखिए Speed किती है X धन 3 समान दिसा के सापक चाल निकली X धन 3 चुकि 4 किलोमीटर प्रति घंटा में है किलोमीटर प्रति घंटा में चाल और train की लंबाई हमें मीटर में दिए 240 मीटर बोल रहा है तो देखिए Value को समान करना पड़ेगा इसलिए हम किलोमीटर जो 4 हमेरी किलोमीटर प्रति घंटा में उसे मीटर पर सेकेंडได้ चेंज करने के लिए 5 बटे 18 को गुड़ा करेंगे बराबर तो डिस्टेंस किती है डिस्टेंस सहे हमारी 240 किलो मीटर और टाइम किता ले रहे हो 10 सेकेंड 10 सेकेंड में पार कर रहे ही वेक्ति को तो देखिए 10 से कम 10 और 10 से ये कितने बार कर जाएगा 24 बार कर जाएगा अब 18 का गुड़ा 24 के साथ हो जाएगा तो क्या हो जाएगा ये 18 गुड़ी 24 करेंगे तो ये 432 हो जाता है और इधर बजगया 5 का गुड़ा एक्स धन 3 के साथ हो जाएगा तो ये 5 एक्स धन 5 तिया 15 अब 432 में से 15 को घटा देंगे पक्षांत्रों के इधर आ जाएगा माइनस में हो जाएगा तो क्या बच जाएगा 432 में से 15 को घटाएंगे तो बच जाता है 417 तो 5X बराबर क्या जाएगा 417 अब हम इस 5 से 617 को काटेंगे तो यह कर जाता है 83 दसमलो 4 बार तो X बराबर क्या आ गया 83 दसमलो 4 रेलगाडी की चाल कित्ती होगी 83 दसमलो 4 किलोमीटर पती घटा आप्सन नमबर C आ जाएगा इसका अंसर अगले क्वेश्चन पर चलिए एक रेलगाडी 30 किलोमीटर पती घटा की चाल से जा रही है एक वेक्ती उसी दिशा में पत्रियों के समानतर 15 किलोमीटर पती घटा की घटी से दोड़ रहा है यदि रेलगाडी उस वेक्ती को 48 सेकेंड में पार करें तो रेलगाडी की लंबाई कितनी है तो देखिए एक रेल गाड़ी जो है 30 किलो मेटर पती घंटा की चाल से चल रही है और वेक्ति उसी दिशा में यानिकी रेल गाड़ी की दिशा में 15 किलो मेटर पती घंटा की घंटा की गती से दोड़ रहा है उस वेक्ति को जो रेल गाड़ी जो है 48 सेकेंड 48 सेकेंड में पार करती है रेल गाड़ी की लंबाई किती ये ग्यात करना है तो हल करते है तो देखी दोस्तों रेल गाड़ी की जो स्पीड है वो किती है 30 किलो मीटर प्रती घंटा रेल गाड़ी की स्पीड किती है 30 किलो मीटर प्रती घंटा और जो उसी दिशा में पट्री क के समान टार जो लड़का दोड रहा है वेकति दोड रहा है उसकी स्पीड किती है उसकी स्पीड है पंदरा किलोमेटर प्रतिगर्ण तो देखिए दोनों एक ही दिशा में दोड रहे है समान दिशा के सापग से चाल क्या हो जाएगी गटेगी समान समान दिशा के सापेक चाल घटती है, 30 में से 15 माइनस हो जाएगा, क्या बचेगा, 15 बचेगा, समान दिशा के सापेक चाल क्या आज गई, 15 आज गई, तो देख ये question बोल रहा है, 30 किलोमेटर पती घंटा की चाल से train चल रहे हैं, और वेक्ती जो उसी दिशा में 15 किलोमेटर समान दिशा के सापेक चाल कित्ती निकाले हमने, 15 निकाले, समान दिशा के सापेक ची स्पीड 15 आजाएगी, 30 में से 15 घटा देंगे, क्योंकि समान दिशा में चाले घटती हैं, और विपरी दिशा में जूडती हैं, तो देखिए हमारे पास क्या क्या है, स्पीड है, और ट तेंस बराबर होता है speed into time तो speed किती है हमारी 15 देखिए जो speed है किलोमीटर पती घंटा में और हमारे option मीटर में दिये तो हमें किलोमीटर पती घंटा को मीटर में convert करना पड़ेगा तो कर देते हैं करने के लिए 5 बटे 18 का गुड़ा करेंगे गुड़ीत टाइम किता लिए रही 48 सेकेंड तो देखिए 62,12,6,3,8,6,8,8,8,8,8,8,3,5,15 तो क्या बज गया पाच गुड़ीत पाच गुड़ीत आठ पाच गुड़ीत तो कितना हो जाएगा टोटल यह हो जाता है 200 पाच अठ चालिस और चालिस पंचे 200 तो इस स्पिट क्या निकल के आ गई स्वारी डिस्टेंस 200 निकल के आ गई 200 मीटर ट्रेन की लंबाई कित्ती होगी 200 मीटर होगी आपसन नमबर डी होगा इसका अंसर अगले कुश्चन पर चलिए दो रेल गाड़ी जिनकी चाल तीन अनुपाद चार के अनुपाद में हैं समानतर पट्रियों पर विपरी दिसाओं में जा रही है यदि प्रत्यक रेल गाड़ी एक खंबे को पार करने में तीन सेकंड ले तो वे कितने समय में एक दूसरे को पार कर लेगी तो देखिए कोईस्चन को समझीए दो रेल गाड़ी के चालों का अनुपाद दिया है तीन अनुपाद चार विपरी दिसाओं में जा रही है एक इस दिसाओं में तो एक दिसाओं में जा रही है तो देखी दूस्तो इस question को दो तरीके सहल कर सकते हैं एक सरल और एक कठीन तो देखी सरल तरीका ऐसा है कि train जो किसी वेक्ति को पहली train 3 second में पार कर रही है दूसरी train भी 3 second में पार कर रही है तो देखी है 3 और 3 कित्ते हो गए 6 6 तो वो बोल रहा है वो एक दूसरे को कित्ते समय में पार कर लेगी दोनों ट्रेने जब मिलकर एक वेक्ति को 6 सेकेंड में पार कर रही है तो एक दूसरे को कित्ते समय पार इसका आदा कर दीजिए तो तीन सेकेंड में एक दूसरे को पार कर लेगी और long method में देखिए हल करते हैं तो देखिए दोस्तों यह एक ट्रेन है और यह दूसरी ट्रेन है इनकी चालों का अनुपाद क्या दिया है? तीन अनुपाद चार तो दोनों ही ट्रेन किसी वेक्ति को तीन सेकेंड में पार कर रही है तो देखिए विपरी दिशा में चाले जूडती हैं तो पहले की तीन दूसरे की चार तीन और चार कित्ते हो गए? साथ हो गए तो इनकी चाले क्या हो जाएगी? समान दिशा की सापेक्स चाल साथ हो जाएगी? तो समान दिशा के सापेक्स चाल कित्ते हागई? साथ आगई? तो देखिए यहाँ पर तीन किलो मिटर प्रती गंटा की चाल से तीन किलो मिटर प्रती सेकेंड की चाल से सुरी सेकेंड आएगा तीन किलो मिटर प्रती सेकेंड की चाल से तीन मिनट में वेक्ति को पार कर रहा है तो तीन मिनट में कित्ती दूर रिताय करेगा नव दूरी तै कर रही है 12 मीटर दूरी तै कर रही है तो दोनों मिलकर यहां से यहां तक किती दूरी तै कर रहे है 9 धन 12 कित्ते हो जाएगा 9 और 12 21 हो जाता है तो देखिए हमें यह डिस्टेंस निकल गई हमारी 21 स्पीड हमेरी साथ निकल गई तो टाइम बराबर होता है डिस्टेंस अपान स्पीड तो देखिए 21 बटे 21 है हमारी डिस्टेंस और स्पीड है साथ साथ त्री 21 तीन सेकेंड यह हमारा होगा आंसर अप्शन नंबर ए होगा इसका आंसर अगले क्वेश्चन पर चलिए समान लंबाई की दो रेल गाड़ी एक दूसरे को समानतर पट्रियों पर एक ही दिसा में क्रमसा 56 किलोमेटर पति घंटा है तथा 46 किलोमेटर पति घंटा की चाल से जा रही है तेज गति वाली रेल गाड़ी दूसरी रेल गाड़ी को 36 सेकेंड में पार कर जाती है प्रतेक रेलगाडी की लंबाई कितनी है ये ग्याद करना है तो question को समझिए पहले तो समान लंबाई की दो रेलगाडी है एक दूसरे को समानतर पट्रियों पर एक ही दिसा में चल रही है देखिए जो रेलगारी हैं एक ही दिसा में चल रही है समानतर पत्रियों पर एक की स्पीड हैan 56 km kg दूसरी को 46 km पर गंटा तो बोलूरए तेज गती वाली रेलगारी दूसरी रेलगारी को 36 सेकेंड में पार कर देती है यानि कि तेजगती वाली कुन्ति चपपन वाली यह जो रेलगाडी है वो इस रेलगाडी को 36 सेकंड में पार करजे प्रते रेलगाडी की लंबाई ग्याद करना है तो हल करते हैं तो देखिए यह कोई रेलगाडी है इसकी जो स्पीड है 56 किलोमेटर प्रति घंटा है और देखिए जो रेलगाडी है अधिक चाल वाली रेलगाडी अधिक गाती वाली रेलगाडी कुन्सी है 56 किलोमेटर यह वाली यह इस रेलगाडी को 36 सेकंड में पार कर लेती है तो टाइम किता है 36 सेकंड 36 सेकंड में पार कर लेती है यह रेलगाडी इस रेलगाडी को 36 सेकंड में पार कर लेती है तो देखिए दोनों रेलगाडी विपरी दिसा में जा रही है एक इस दिसा में और एक इस दिसा में जा रही है और विपरी दिसा के सापेक्चे चाले जूडती है तो चाल क्या हो जाएंगी जूड जाएंगी तो दोस्तों एक विप्री दिशा में एक ही दिशा में जा रही है दोनों ट्रेने एक ही दिशा में जा रही है तो देखी दोस्तों पहली जो रेल गाड़ी 56 किलोमीटर पतिगंटा की चाल से चल रही है और दूसरी रेल गाड़ी 46 किलोमी तो टाइम 36 सेकेंड हो गया, और चुकी समान दिसा, एक ही दिसा में चल रही है ट्रेने, तो समान दिसा में चाले घटेंगी, समान दिसा के सापेक्स चाले घटेंगी, तो बड़ी अधिक चाल में से कम चाल को घटा देंगे, तो देखिए 56 में से 46 को घटा देंगे, तो कितन आ जाएगा 10 आ जाता है तो समान दिशा के साप एक चेचाल कित्ती निकल गई 10 निकल गई समान दिशा के साप एक चेचाल 10 आ गई तो हमारे पास speed है और time भी यह देखिए तो distance निकाल सकते हैं तो distance बराबर होता है speed into time तो speed किती है 10 km परति घंटा में है चुकी 10 जो km परति घंटा में इसे मीटर पर सेकेंड में करना पाड़ेगा क्योंकि हमारे option मीटर में है तो देखिए मीटर पर सेकेंड में convert करने के लिए 5 बटे 18 का गुड़ा किया जाता है गुड़ित टाइम टाइम किता है 36 सेकेंड में पार कर रही है देखिए 18 दूनी 36 तो देखिए 10 गुड़ित 5 गुड़ित दो 10 पाना 50 पाचास दूनी 100 तो distance किती है आ गई 100 आ गई तो देखिए दोनों ट्रेने की यहां से लेके यहां तक distance किती हो गई 100 तो 100 को 2 से डिवाइड कर लेंगे तो एक ट्रेन की लंबाई पता चल जाएगे हमें एक ट्रेन की लंबाई किती हो जाएगी 50 मीटर तो 50 मीटर एक ट्रेन की लंबाई किती होगी 50 मीटर तो प्रतेक रेल गाड़ी की लंबाई किती होगी 50 मीटर इसकी भी पचास होगी और इसकी भी पचास और पचास सव तो option number A हो जाएगा इसका answer अगले question पर चलते हैं एक ही चाल से जा रही एक rail गाड़ी 96 मीटर लंबे platform को 12 सेकेंड में तता 141 मीटर लंबे platform को 15 सेकेंड में पार कर जाती है रेल गाड़ी की लंबाई तता 4 क्रमसा लंबाई भी पूछा है और 4 भी पूछा है एक काम दो काज तो देखिए एक ही चाल से जा रही हैं दोनों रेल गाड़िया रेल गाड़ी 96 मीटर लंबे platform को 12 सेकेंड में तता 141 मीटर लंबे platform को 15 सेकेंड में पार करती है दो कंडिसन दिये यहां पर एक ही चाल से एक रेल गाड़ी चाल समान है 96 मीटर लंबे platform को 12 सेकेंड में पार करती है और 141 मीटर लंबे platform को 12 सेकेंड में पार करती है रेल गाड़ी की लंबाई भी पूछा है चाल भी पूछा है तो हल करते है तो देखिए दोस्तों यहाँ पर एक रेल गाड़ी समान चाल से जा रही एक रेल गाड़ी देखिए हम यहाँ पर रेल गाड़ी की ना चाल दीए ना डिस्टेंज दीए देखिए हम चाल को जो है ए चाहानवे मीटर लंबा है, चाहानवे मीटर लंबा प्लेट फार्म है, को बारा सेकंड में पार करती है, को बारा सेकंड में पार करती है, तो देखिए, फैस्ट कंडिसन में, तो देखिए, जब भी कोई रेल गारी किसी प्लेट फार्म को पार करती है, तो खुद की लंबाई को भी जोड लेती है हमें तो रेल गारी की लंबाई नहीं दी है तो हमें इसे x मान लिया और प्लेटफर्म की लंबाई ये 96 तो डिस्टेंस कितनी निकल जाएगी एक्स धन 96 फर्ष्ट कंडिशन में देखिए डिस्टेंस निकल जाएगी X धन 96 ये distance निकल गई फर्स्ट कंडिशन में अब आगे question क्या बोल रहा है तता 141 मीटर लंबे प्लेटफार्म को यानिकि एक दूसरा और एक प्लेटफार्म है उसको 141 मीटर लंबा है किता मीटर लंबा है 141 मीटर लंबे प्लेटफार्म को 15 सेकेंड में वो जो है 15 सेकेंड में पार कर लेती है ट्रेन 15 सेकेंड में पार कर लेती है रेलगाडी तता तो देखिए तो distance क्या हो जाएगी दूसरे कंडिशन में रेलगाडी की दूरी तो X है और दूसरे प्लेटफार्म की दूरी किती दिये 141 दिए एक धन 141 हो जाएगी यह distance निकल जाएगी क्योंकि rail गड़ी अपनी लंबाई के साथ platform की लंबाई को जोड़ लेती है तो distance किती आ जाएगी total यहां से यहां तक 141 तो देखिए यह distance क्या आ गई x धन 141 यह d2 मान लेते हमें से तो हमारे पास देखिए distance है दूरी है और समय भी है 12 सेकंड और 15 सेकंड तो हम क्या निकाल सकते हैं चाल निकाल सकते हैं तो speed बराबर होता है distance upon time तो distance तो distance फर्स्ट कंडिशन में distance देखिए 196 एकस धन 96 और time किता ले रही है 12 सेकंड ले रही है फर्स्ट प्लेटपरम को फार कर रही है तो और दूसरी कंडिशन में देखिए 141 distance किती है एकस धन 141 और time किता ले रही है 15 सेकंड का time ले रही है और देखिए यहां बराबर होगा क्यों बराबर होगा क्यों क्यों बराबर होगा क्योंकि एक ही चाल से जा रही है चाल समान है इसलिए बराबर आएगा निसान देखिए तीन चो के बारा तीन पाचे पंदरा अब इस पाच का गुड़ा एकस धन 96 के साथ हो जाएगा और चार का गुड़ा एकस धन 41 के साथ हो जाएगा पाच गुड़ी 96 होगा तो यह 488 हो जाएगा बराबर इसका गुड़ा 4X हो जाएगा और चार का गुड़ा 141 के साथ हो जाएगा तो 556 हो जाएगा तो देखिए चार राची एकसाइड और अचार राची एकसाइड कर लेंगे हम चार राची को एकसाइड और अचार राची को एकसाइड कर लेंगे देखिए 5X 5X में से 4X चल जाएगा तो X बचेगा एकस बचेगा उसी परकार 566 में से 480 जाएगा कितना बचेगा चबर राची बचेगा चुकि हमने रेल की दूरी को एकस माना था तो रेल की लंबाई कितने आ गई 84 मीटर 84 मीटर रेल की लंबाई आ गई अब हमें पूछा है चाल पूछा है तो 4 बराबर दूरी बचे समय होता है देखिए हमने लिका ला था 4 बराबर दूरी बचे समय 4 थी X दन 96 बचे समय था 12 इन दोनों वेल्यू दोनों वेल्यू में से किसी एक में X का मान रग दीजिए मैं फर्स्ट वाली में रग देता हूँ तो देखिए X का मान 84 रग देंगे यहाँ पर X की वेल्यू 84 रग देते हैं धन 96 बचे 12 84 धन 96 कितना हो जाता है 180 हो जाएगा यह तो देखिए 12 एक मारा 12 पंचे 60 कितना आ गया 15 बर कड़ गया यह 15 मीटर पर सेकेंड में है इसे किलोमीटर परति घंटा में चेंज करेंगे तो देखिए 15 गुडी किलोमीटर परति घंटा में चेंज करने के लिए 5 बचे 18 का गुड़ा मीटर पर सेकंड से किलोमीटर पर सेकंड में जाना तो अठारा बटे पाच का गुड़ा करेंगे तो पाच तिया पंद्रा अठारा गुड़ी तीन किता हो जाएगा 54 हो जाएगा 54 किलोमीटर परति घंटा तो देखिए रेल गाड़ी की लंबाई कित्ती निकल गई 84 किलोमीटर और चाल कित्ती निकल गई रेल गाड़ी की 54 किलोमीटर परति घंटा तो इसका आंसर क्या आजाएगा आंसर आजाएगा अप्सन नमबर C 84 मीटर तथा 54 किलो मीटर प्रति घंटा अगले क्वेश्चन पर चलते हैं दो मालगाड़ी जिन में से प्रते एक 500 मीटर लंबी है दोनों मालगाड़ी 500 मीटर लंबी है समान पत्रियों पर एक दूसरे की विपरीज दिशा में समान पत्रियों पर एक दूसरे की विपरीज दिशा में क्रमसा 45 किलो मीटर प्रति घंटा तथा 30 किलो मीटर प्रति घंटा जो पहली हो 45 किलो मीटर प्रति घंटा और जो दूसरी रेल गाड़ी हो 30 किलो मीटर प्रति घंटा की 4,000 दीमी गती वाली रेल गाड़ी कुन सी है ये दूसरे नमबर की रेल गाड़ी दूसरी गाड़ी को दीमी गती वाली रेल गाड़ी दूसरी गाड़ी के चालक को कितने देर में पार कर जाएगी तो धीमी गाती वाली रेल गाड़ी दूसरी गाड़ी के चालक को कितनी दिर में पार कर जाएगी ये ग्यात करना है तो हल करते हैं देखिए तो देखिए दो माल गाड़ी एक दूसरे की विपरित दिसा में चल रही है ये पहली हो गई और दूसरी जो मालगाड़ी है इसके विपरीच चल रही है प्रतेक मालगाड़ी की लंबाई पचार पास्सो मीटर है ये भी पास्सो मीटर है और ये भी पास्सो मीटर है जो है पहली रेल गाड़ी इसकी जो स्पीड है 45 किलो मीटर प्रति घंटा है पहली वाली की और दूसरी जो रेल गाड़ी उसकी स्पीड है 30 किलो मीटर 30 किलो मीटर प्रति घंटा तो देखिए ये दोनों एक दूसरे के विपरी दिसा में चल रही है और एक दूसरे के विपरी दिसा के सापेक्च चाल क्या होती है जूडती है तो ये जूड जाएंगी तो विप्रीज दिशा के साप एकची स्पीड कित्ती निकल जाएगी 45 और 30 कित्ते हो जाते हैं 75 एक दूसरे के विप्रीज दिशा के साप एकची स्पीड कित्ती हो जाएगी 75 किलोमीटर प्रति घंटा और देखी तोटल दूरी जब ये एक दूसरे को पार करेंगे यहां से यहां तक दूरी तै करना पड़ेगा दोनों को और तोटल दूरी किती है पाच पास सो तो ये हो जाएगी हजार पास सो और पास सो किते हो गए एक हजार मीटर तो देखिए हमारे पास क्या है Speed है और Distance है Distance किती है 1000 है तो हम Time निकाल सकते हैं Time बराबर Distance upon Speed होता है Time बराबर होता है Distance upon Speed तो Distance किती है Distance है 1000 मीटर और जो Speed है 75 किलो मीटर प्रति घंटा 75 किलो मीटर प्रति घंटा तेखिए Speed 75 किलो मीटर प्रति घंटा में और हमारे Option देखिए Seconds में दियें तो इसे Change करना पड़ेगा मीटर पर सेकेंड में तो करने के लिए 5 बटे 18 को गुड़ा करेंगे अंतर हो के उपर चल जाएगा उसका तो देखिए 5 एकम 5 5 दूनी 10 ये 200 बार कड़ गया पास से फिर देखिए 5 एकम 5 और 5 पचीस फिर पाचों के 20 40 बार कड़ गया 5 तिया 15 और 5 अटे 40 3 अठरा किसे बार कर जाएगा 6 बार कर जाएगा तो क्या बजगे 8 गुड़िच च्छै 8 गुड़िच च्छै इस है 8 चैंग 48 तो जो है कम स्पीड वाली रेल गाड़ी अधिक स्पीड वाली रेल गाड़ी को 48 सेकेंड में पार कर लेगी option क्या आ जाएगा 48 second option number C यह रहा question देखिए 48 km प्रति घंटा की चाल से जा रही एक rail गाड़ी अपने से आधी लंबाई की rail गाड़ी को जो इसकी विपरी दिशा में 42 km प्रति घंटा की चाल से आ रही है इसे 12 second में पार कर जाती है यह rail गाड़ी एक platform को 45 second में पार कर जाती है इस platform की लंबाई कितनी है तो question को समझते है तो question देखिए 48 km प्रति घंटा की चाल से एक rail गाड़ी जा रही है इसके इस rail गाड़ी से आधी लंबाई की rail गाड़ी यह रेलगाडी से आधे लंबाई की रेलगाडी इसके विपरी दिशा में 42 km प्रति घंटा की चाल से आ रही है तो यह रेलगाडी एक दूसरे को 12 सेकेंड में पार करते हैं फिर देखें यहां से second question स्टाट हो जाता है यहां रेलगाडी जो प्लेटफर्म को 45 सेकेंड में पार करती है यहां रेलगाडी 45 सेकेंड में पार करती है कौनसी 48 km प्रति घंटा से आ रही हो पार करती है तो इस platform की लंबाई कितनी है यह ग्याद करना है हमें तो हब करते हैं तो देखे question को diagram से समझते हैं सबसे पहले एक rail gari जिसके speed किती है 48 km प्रति घंटा 48 km प्रति घंटा और दूसकी rail gari इसकी आधी इसकी लंबाई पहली rail gari से आधी लंबाई की rail gari जैसे पहली रेलगाडी की लंबाई किती है टू एक्स है तो इसकी आधी लंबाई किती होगी एक्स होगी पहली रेलगाडी से आधी लंबाई की रेलगाडी 42 किलोमीटर प्रतिगंटा की स्पेड से आ रही है यह वाली रेलगाडी पहली रेलगाडी जो है 48 किलोमीटर प्रतिगंटा की चाल से चल रहे हैं और दूसरी रेलगाडी जो पहली रेलगाडी से आधी लंबाई की है यानि कि पहली रेलगाडी की लंबाई 2X है तो दूसरी रेलगाडी की लंबाई X होगी 2x की आधी x 42 km पति गंटा की चाल से एक दूसरे की विपरी दिशा में जा रहे है जब ट्रेने एक दूसरे की विपरी दिशा में चलती हैं तो विपरी दिशा के साथे जोड़ती हैं तो देखिए तो यह कित्ता हो जाएगा 48 धन 42 यह हो जाता है 90 तो डिस्टेंस कित्ती आगई टोटाल 90 आगई चुकि जब एक ट्रेन दूसरी ट्रेन को पार करती है तो यह अपनी दूरियों को जोड़ लेती है तो टोटल डिस्टेंस देखिए यहां से यहां तक जाना होगा उसे स्टार्टिंग पाइट यहां होगा दूसरी रेल गाड़ी यह एकस है इसकी लंबाई तो टोटल लंबाई कित्ती हो जाएगी 3x हो जाएगी तो लंबाई कित्ती हो जाएगी 3x हो जाएगी तो यह देखिए टोटल लंबाई 3x हो जाएगी को 12 सेकेंड में पार करती है यह जो रेल गाड़ी है एक दूसरे को किते समय पार करती हैं 12 सेकंड में पार करती हैं तो टाइम किता आ गया टाइम आ गया 12 सेकंड का तो हमारे पास देखिए एक बार समझिएगा चुकि विपरीद दिसा में चल रहे हैं विपरीद दिसा के सापेक्च चालों को जोड़ा जाता इसलिए 38 और 42 को जोड़े तो 90 आ गया जब ट्रेने एक दूसरे को पार करती हैं तो अपनी दोनों ट्रेनों की लंबाई जूड़ जाती है तो 2x धन x 3x हो गया और टाइम हमें दिया है 12 देखिए हमारे पास speed है speed 90 है distance किती है 3x है और time 12 है distance 3x है तो देखिए time बराबर क्या होता है distance upon speed तो distance किती है distance है 3x speed है 90 km प्रतिघंटा में और हमारे option जो मीटर में दिये इसे मीटर पर सेकेंड में change करना होगा मीटर पर सेकेंड में change करने के लिए 5x 18 का गुड़ा करेंगे तो 5x 18 बटे में 18 होगा जो उपर चल जाएगा बराबर time time किता ले रही 12 सेकेंड ले रही दूसरे को पार करने में तो देखी 18 एकम 18 अठरा पंचे नब्बे तीन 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 चों के बारा तो पाच गुड़ी पाच्चीस और पच्चीस गुड़ी चार पच्चीस गुड़ी चार किता हो जाएगा किता जाएगा एकुड़ाबर आ घया सा हूँ कि तो देखी यहां पर हमने 11 रें दूसरी ट्रेन की लंबाइब को माना एक तो एक सब्रकार संगे मैं या नियुका कर biz तो दीखिय कि पालीव ट्रेंड म ही तर यूबर तो च्रेंड ये आ साव कह लाटगे तो झामान सव है तो इस ट्रेन की लंबाई सव हो गई तो 2X दूसरी ट्रेन यानि कि जो 2X है इस का मान दूसरी ट्रेन जो है हमारी जो पहली ट्रेन से आधी है उसकी लंबाई किती है सव है तो पहली ट्रेन की लंबाई किते आजाएगी 2X है तो 2 के साथ 100 का गुड़ा करेंगे तो X का मांद 100 राखेंगे तो इसकी लंबाई आजाएगी 200 X बराबर क्या आजाएगा 200 आजाएगा तो देखिए यह जो है दूसरे नंबर की ट्रेन इसकी डिस्टेंस आ गई अधि जो पहले नंबर की ट्रेन है उसकी डिस्टेंस किते आ जाएगी दो गुड़ी 100 बराबर 200 200 मीटर लंबी होगी अब देखिए यहां से सेकेंड कोईच्चन इस्टार्ट होता है सेकेंड कोईच्चन इस्टार्ट होता है वो बोल रहा है आगे यहां ट्रेन एक प्लेट फार्म को 45 सेकेंड में पार कर जाती है तो प्लेट फार्म की लंबाई क्या है तो देखिए यहां पर जो है बात हो रही किसकी पहली ट्रेन की तो पहली चाल किती आ गई डिस्टेंस किती है 200 मीटर और किता टाइम ले रही हो 45 सेकेंड का टाइम ले रही है प्लेटफार्म को पार करने में तो देखिए टाइम बराबर होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड और टाइम ले रही है प्लेटफार्म को पार करने में 45 सेकेंड का और डिस्टेंस है 200 और देखिए यहाँ पर X भी आएगा जब रेलगाड़ी यह प्लेटफार्म है इसे पार करेगी रेलगाड़ी की लंबाई तो 200 निकाल ली है हमने और प्लेटफार्म की लंबाई हमें मालूम नहीं है तो इसे X माल लेते हैं जब कोई रेलगाड़ी प्लेटफार्म को पार करती है तो उसके साथ प्लेटफार्म की लंबाई को भी जूड़ लेती है तो 200 धन X हो जाएगा यह इसलिए 200 दन एक सो आ जाएगा डिस्टेंस में बटे, स्पीड, स्पीड किती है 48 किलोमीटर पती घंटा के चाल से चल रही है पहली है रेल गाड़ी चुकि किलोमीटर पती घंटा में ये भी तो हमें मीटर पर सेकेंड में चेंज करना पड़ेगा तो क्या करेंगे पाज बटे 18 का गुड़ा कर देंगे बटे में 18 आएगा जो उपर चल जाएगा तो इसके साथ गुड़ा हो जाएगा देखिए 62 नी बारा, 63, 18 और 6 से 8 बार कड़ जाता है 48 अब देखिए 3 एकम 3, 35, 15, 8 गुड़ीत, 8 पंचे 40 और 40 गुड़ीत 15 कित्ता हो गया 600 हो जाता है तो यह जाएगा 200 धन एक्स बराबर 600 तो देखिए 600 में से 200 माइनस हो जाएगा तो कित्ता बचेगा? 400 बचेगा तो प्लेटफार्म की लंबाई कित्ती आ गई? 400 मीटर प्लेटफार्म की लंबाई होगी 400 मीटर ओप्सन नमबर A इसका आंसर होगा आगले क्वेश्चन पर चलते हैं दो इस्टेशन A तथा B एक दूसरे से 220 किलोमीटर दूरी पर हैं एक रेलगाड़ी A से 80 किलोमीटर परतिघंटा की चाल से और B की ओर जाता है और 30 मिनट बाद दूसरी रेलगाड़ी 100 किलोमीटर परतिघंटा की चाल से B से A की ओर जाती है दोनों रेलगाड़ी A से कितनी दूरी पर मिलेगी क्वेश्चन को समझते हैं देखिए देश्टो दो इस्टेशन हो गए A तथा B A से B की ओर A से B की ओर एक रेलगाड़ी जो है ये A से B दो इस्टेशन है इन दोनों की डिस्टेंस किती हो गए 220 यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस 220 किलोमेटर जो रेलगाड़ी A है पहली रेलगाड़ी A से A से 80 किलोमेटर पतिगंटा की चाल से B की ओर जाती है यानिकि इस तरफ जाती है 80 किलोमेटर पतिगंटा से और दूसरी रेलगाड़ी दूसरी रेलगाडी जो है 30 मिनट बाद दूसरी रेलगाडी 30 मिनट बाद दूसरी रेलगाडी 100 किलोमिटर पति घंटा की चाल से 100 किलोमिटर पति घंटा की चाल से B से A की और जाती है तो हमें यह ग्याद करना है कि रेलगाडी रेल गाड़ी जो है A से किस दूरी पर आपस में मिलेगी ये ग्याद करना है हमें तो हल करते हैं देखिए तो देखिए दोस्तो दो इस्टेसन हो गए A और B ये दो इस्टेसन है A से एक रेल गाड़ी 80 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से 80 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से B की ओर जाती है और B से एक अन्य रेलगाड़ी आदा घंटा बाद यानि कि आदा घंटे बाद B से एक रेलगाड़ 100 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से 100 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से B से A की ओर जा रही है तो देखिए पहली बात तो Station A से Station B तक की दूरी किती है 200 मीटर है 220 मीटर Station A से Station B तक की दूरी 220 मीटर है तो देखिए दोस्तो सबसे पहला काम तो हमारा टाइम बराबर करना रहेगा देखिए पहली रेल गाड़ी 80 किलो मीटर प्रति घंटा एक घंटे में 80 किलो मीटर चल रही है और उससे आदा घंटा बाद आदा घंटे बाद जो है 2 रेल गाड़ी दूसरी रेल गाड़ी 20 से इस्टाट होती है 100 किलो मीटर प्रति घंटा की चाल से तो देखिए time बराबर कर लेते, यह आधा घंटा पहले चल रही है, तो आधा घंटे में कित्ती दूरी तै कर लेगी, एक घंटे में 80 km तै कर रही है, तो आधे घंटे में 40 km यानि कि यहां तक पहुच जाएगी, और टोटल दूरी किती है 220 km, 220 km में से पहली रेल गाड़ी न 180 किलोमीटर पची है सेज दूरी अब देखिए टाइम बराबर हो गया टाइम बराबर हो गया दोनों रेल गाड़िया इस्टार्ट होंगी अब सेम टाइम पर तो देखिए सेकेंड बात ये है कि दोनों चाले एक दूसरे के विपरी दिसा में 180 किलोमीटर पति घंटा तो देखिए स्पीड आ गई 180 और डिस्टेंस है 180 अब हमारे पास इस्पीड भी है डिस्टेंस भी है तो टाइम निकाल सकते हम तो टाइम बराबर होता है distance upon speed तो distance है 180 और speed है 180 speed भी 180 है same तो एक घंटा time कितना निकल गया है एक घंटा निकल गया तो देखिए पहली रेल गाड़ी जो है एक घंटे में 80 किलोमीटर चलती है और वो आदा घंटे पहले ही start हुई थी 40 किलोमीटर रेश्टरा में चल ली थी उसने पहली रेल गाड़ी से पहली रेल गाड़ी जो है दूसरी रेल गाड़ी से आदा घंटा पहले start हुई थी तो चुकि वो एक घंटे में 80 किलोमीटर चल रही थी आदे घंटे में 40 किलोमीटर पहले ही चल ली थी उसने, तो देखिए, एक घंटे में 80 किलो मिटर चली और आदे घंटे में 40 किलो मिटर, टोटल किता हो गया, 120 किलो मिटर, सुरी, 120 किलो मिटर, तो देखिए, जो है, ए से कितने दूरी पर मिलेगी, ए से 120 किलो मिटर दूरी पर दोनों आपस में मिलेगी, इसका आंसरों का आपसर नमबर A, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, दो इस्टेशन A तथा B एक दूसरे से 110 किलो मिटर दूरी पर इस्थी था हैं, एक रेलगाड़ी A से पराथा 7 बजे और B की और तता 20 किलो मिटर परति घंटा की चाल से चलती हैं, दूसरी रेलगाड़ी उसी दिन पराथा 8 बजे, B से A की और 25 किलो मिटर परति घंटा की चाल से चलती हैं, वे किस समय मिलेंगे, बिल्कुल सेम क्वेश्चन है, देखिए हल करते हैं, क्वेश्चन को द्यान से पढ़ लीजी दोस्तों, तो देखिए, दो इस्टेशन, A और A हो गया B, एक दूसरे से कित्ते किलो मिटर दूरी, 110 किलो मिटर दूरी पर हैं, एक दूसरे से, एक रेलगाड़ी, जो पहली रेलगाड़ी है, प्राथा 7 बजे, प्राथा 7 बजे, A से प्राता 7 बजे B की ओर 20 किलो मिटर प्रति घंटा से चल रही है और दूसरी जो रेल गाड़ी है उसी दिन प्राता 8 बजे चूट रही है B से A की ओर और 25 किलो मिटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है तो देखिए किस समय आपस में मिलेगी ये पूछा है हमसे तो देखिए पहली प्रात्मिकता हमारी ये टाइम बराबर करना ये 7 बज़े चल रही है और ये 8 बज़े चल रही है ये 7 बज़े चल रही है और ये 8 बज़े चल रही है तो इसे भी हम 8 बज़े चलाएंगे तो देखी एक घंटे में कित्ता चल जाएगी एक घंटे में 20 किलोमीटर चल रही है 20 किलोमीटर प्रति घंटा तो देखी जब वो एक घंटे में 20 किलोमीटर चल लेगी तो यहां तक पहुच जाएगी यहां तक पहुच जाएगी तो 20 किलो मीटर 100 टोटल है 110 किलो मीटर दूरी टाय करना है उसे यहां से यहां तक 110 में से 20 किलो मीटर चलेगी तो सेज कित्ती बच जाएगी सेज बच जाएगी 90 किलो मिटर तो डिस्टेंस किती आ गई हमारी 90 किलो मिटर आ गई चुकि दोनों ट्रेने एक दूसरे की विप्रीज दिसा में चाह रही है और विप्रीज दिसा के साफ एक चाले जूडती है तो 20 धन 25 चाले जूड जाएंगी तो यह हो जाएगा 45 45 तो देखिए यह क्या आ जाएंगी 45 चाले जूड जाएंगी दोनों तो 45 आ जाएगा तो इस्पीड हमारे पास आ गई डिस्टेंस हमारे पास आ गई तो हम टाइम निकाल सकते हैं टाइम बराबर डिस्टेंस अपान इस्पीड तो निकाल लेते हैं टाइम बराबर होता है डिस्टेंस अपन इस्पीड तो डिस्टेंस हमारी देखिए डिस्टेंस निकल के आ गई 90 और इस्पीड है 45 किलोमीटर प्रति घंटा तो देखिए 45 दुनी 90 टाइम कितना निकल के आ गई दो घंटे तो देखिए कित्ते समयबाद मिलेगी बोल रहा है एक दूसरे से तो ये वाली सेकंड वाली ट्रेन आट बजे चालू हो रही है आट धन दो दो घंटे आवर ले रही है तो कित्ते हो गई दस हो गई तो दस बजे वो आपस में मिलेगी अप्सन नमबर B अगले क्वेश्चन पर चलते 120 किलोमेटर प्रति घंटा की चाल से जा रही एक रेल गाड़ी A इसी की दिशा में समांतर पटरी पर जा रही गाड़ी B को दो मिनट में पार्क कर जाती है यदि इन गाड़ियों की लंबाई ग्रम सा 100 मीटर तथा 200 मीटर हो तो B की चाल कितनी है तो देखिए क्वेश्चन को समझते है तो देखिए 120 किलोमेटर प्रति घंटा की चाल से एक ट्रेन जा रही है 120 किलोमेटर प्रति घंटा की चाल से एक ट्रेन जा रही है इसी दिशा में समानतर इसी दिशा में देखी इसी दिशा में एक अन्य रेलगाड़ी बी जो उसे दो मिनट में पार करती है जो पहली 120 किलो मिटर से जा रही रेलगाड़ी ये रेलगाड़ी फाली रेलगाड़ी इस रेलगाड़ी को दो मिनट में पार करती है तो इनकी लंबाई है पहली रेलगाडी की लंबाई किती है 100 मीटर और दूसरी रेलगाडी की लंबाई 200 मीटर है तो बी की चाल कितनी ये ग्याद करना है तो हल करते हैं देखिए तो देखिए यहां पर एक रेलगाडी जो है 120 मीटर लंबी है sorry इसकी speed 120 km प्रतिघंटा है speed किती है 120 km प्रतिघंटा और इसी दिशा में जा रहा ही एक अन्य रेल गाड़ी को जिसकी speed हमें नहीं दिये तो एक समान लेते हैं इसकी speed को को 2 मिनट में पार कर लेती है 2 मिनट में जो है इसे पार कर लेती है टाइम किता आ गया दो मिनट दो मिनट टाइम आ गया पहली रेल गाड़ी की लंबाई 100 मीटर है और दूसरी रेल गाड़ी की लंबाई 200 मीटर है तो देखिए जब तो 100 मीटर तो बी की चाल कितनी एगात करना है जब एक ट्रेन किसी दूसरी ट्रेन को पार करेगी तो वो अपनी लंबाईयों को जोड लेती है तो देखी इनकी टोटल डिस्टेंस किती आ जाएगी 100 धन 200 बराबर ये 300 आ जाएगी एक रेल गाड़ी जब यहां से स्टार्ट करेगी एंड करेगी तो टोटल किती दूरी ताय करना पड़ेगा उसे 100 आ इसकी 200 तो ये टोटल 300 मीटर दूरी ताय करेगी यहां से लेके यहां तक तो 300 आ जाएगी और सेकेंड बात विप्रीद दिसा के सापक चाले घड़ती है तो पहली तो देखिए पहली 120 किलोमीटर पति घंटा की चाल से जल रही है और दूसरी हमने एक समाना है तो ये चाले घड़ जाएगी समान दिशा के सापक चाले घड़ती हैं और विप्रीद दिशा के सापक चाले जूडती है तो देखिए यह क्या हो जाएगा टोटल स्पीड क्या निकल जाएगी हमारी 120 रिंड एक्स तो देखिए हमारे पार डिस्टेंस है हमारे पार डिस्टेंस है speed है तो हम time निकाल सकते हैं निकाल देते हैं distance बड़ाबर time बड़ाबर होता है distance upon speed time बड़ाबर होता है distance upon speed तो देखिए distance किती है 300 है 300 distance दिये और speed किती है हमारी 120 120 रिन एक्स तो देखिए यान दो हमें रेल गाड़ी की लंबाई दीए पहली रेल गाड़ी 100 मीटर दूसरी रेल गाड़ी की 200 मीटर ये जो है मीटर में दीए और हमें इस मीटर क्या है किलो मीटर प्रति घंटा में दीए तो हम क्या है, इक हैईओं को समान कर लेंगे किलो मिटर को मीटर पर सेकेंड में चैंज करने के लिए पास बटे आठारा को गुडा करना पड़ता है तो देखिए, किलो मिटर है 120-X किलो मिटर परति घंटा में दिए चाल, स्पीड जो है, 120 किलो मिटर परती घंटा, मैं दिये तो इसे मिटर पर सेकंड में चैन कर लिए कि 5, बटे 18, 18 का गुड़ा करेंगे तो उपर जल जाएगा 18, और टाइम किता है, देखिए टाइम किता ले रही 2 मिनट, 2 मिनट में किते सेकंड होते हैं, 120 सेकंड होते हैं 2 मिनट में, तो देखिए, पाच एकंड पाच, पाच चक्के, 30 और 60 बर कर जाएगा पाच से, 60 दूनी, 120 और दूनी, 18, दू से 9 बर कर गया, तो देखिए क्या बज़ गया, 9 बराबर, 120 का पक्चंतर इधर हो जाएगा, 120 रिन एक्स, तो 120 में से 9 चले जाएगा, किते बचेगा, एक्स बराबर यह आजाएगा, 111 तो B की चाल कित्ती निकल जाएगी, 111 किलो मीटर प्रती घंटा, ओप्सन नमबर A हुआ इसका आंसर, अगले कोश्चन पर चलते हैं प्लेट पाम पर खड़े एक वेक्ती ने अनुभव किया कि एक रेल गाड़ी उससे 6 सेकंड में पार कर गई, इसी गाड़ी की विप्री दिशा में जाने वाली गाड़ी इसी वेक्ती को 9 सेकंड में पार किया, यदि दोनों गाड़ियां की लंबाई बराबर हो तो एक देखिए, प्लेट पाम पर एक वेक्ती है, जो ये खड़ा है, इसे पहली गाड़ी 6 सेकंड में पार करती है और जो दूसरी गाड़ी है, इन 9 सेकंड में पार करती है, और एक लाइन ये बोला है, देखिए, दोनों गाड़ियों की चाल बराबर है, इसकी भी स्पीड बरा टायम का रेसो क्या दिया है मैं यहां पर टायम का रेसो दिया है पहली रेल-गाड़ी छह सेकंड में ठाइब है। स्पीड का रेसो स्वारी नई टाइम ही है टाइम का रेसो दिया है 6 अनुपात 9 तो इस पीड का रेसो क्या एगा बिल्कुल इसके अपोजिट क्यूंकि चाल और समय एक दूसरे की विपरित होते हैं तो यह आजाय का 9 अनुपात 6 है तो देखिये हमार पास इस्पीड है टाइम है तो डिस्टेंस निकाल सकते हैं डिस्टेंस बराबर होता है इस्पीड इन्टू टाइम इन दोनों का गुड़ा होता है तो देखिये गुड़ा कर देंगे देखे आ जाएगा यह आ जाएगा चव नाउचिंग 54 और नाउचिंग 54 चुकि हमें बोला है दोनों रिल गाड़ियों की दूरी बराबर है तो इसलिए 54 चुवन दोनों बराबर आएगा तो एक दूसरे को पार करने में कितना समय लेंगी ये ग्याद करना है तो टाइम निकालना है टाइम बराबर होता है तो डिस्टेंस देखिए जब रिल गाड़ी एक दूसरे को पार करेगी तो देखिए यहां से यहां तक दूरी तै करना पड़ेगा जब एक रिल गाड़ी दूसरी रेलगाड़ी को पार्क करती है तो अपनी दूरियों को जोड लेती है तो 54 अगर 54 टोटल किता हो जाएगा यह हो जाएगा 108 तो डिस्टेंस क्या आ गई 108 अगर डिस्टेंस आ गई 108 और इस्पीड किती है तो देखे टाइम बर अबर डिस्टेंस अपान इस्पीड देखिए जब तो इस्पीड भी जूढ जाएगी 9 और 6 कित्ता हो जाएगा 15 हो जाएगा और ये 15 से 108 कितने बार कर जाएगा, तो एक दूसरे को पार करने में कितना समय लेगी, 7.2 सेकेंड का समय लेगी, ओप्सन नमबर भी, तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इत्ता ही, नेश्ट वीडियो में आगय के क्वेस्चन को हल करेंगे, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल के आइकन को दबा दीजिए, हमारे नॉटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहेंगे, लाइक कर दीजिए दोस्तों के साथ सेयर कीजिए और कमेंट में बताईए कि वीडियो कैसा लगा